हर्याणा के पूर्व मुख्य मंत्री चौधरी भजनलाल की पुन्यति थी पर यमुना नगर में श्रधांचली सभा का आयोजन किया गया जिसमें उनके विभिन समर्थकों ने उन्हें अपनी भाव भीनी श्रधांचली अर्पित थी इस अफसर पर बोलते हुए कॉंग्रेस समन्वे समीती के सदस्य रमन त्यागी ने कहा कि चौधरी भजनलाल हर्याना के तीन बार मुख्य मंत्री रहे केंद्र में मंत्री रहे कॉंग्रेस के विभिन पदों पर रहे उन्होंने अपना सारा जीवन कॉंग्रेस की सेवा में का विवरन है सभी जानते हैं कि चौधरी भजनलाल जी ने हमेशा एक ऐसा जीवन जी है लोगों की सेवा में हमेशा लगे रहे और वो जीवन हमेशा समर्पित रहा गरीबों और दलितों के उत्थान के लिए आज कोई ऐसा लीडर नहीं है कोई ऐसा नेता नहीं है किसी भी पर्टy में जो भजनलाल जी जितना लोग प्रीये हैं रहा हो या आज की तारीख में हो क्योंकि किसी की भी भावना की सेवा भावना नहीं है चौधरी बजनलाल जी तीन बार हर्याना के मुख्य मंत्री रहे, केंदर में मंत्री रहे और बहुत ही उंचे-उंचे पदो पर कॉंग्रेस पार्टी में रहे, उन्होंने बहुत ही पूरा जीवन कॉंग्रेस पार्टी की सेवा में लगा दिया इनके बेटे चौधरी कुल्दी बिश्णोई जी चंदर महुन जी आगे उनके पोते बव्य बिश्णोई जी जो आज वो भी समाच की सेवा में लगे हुए हैं आज उनकी ग्यारवी पुन्यतिती हैं अमारा ये प्रोग्राम है कि गरिबों की सेवा करके हम हमेशा हर बार